हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। दोस्तों, हमने घात घातांक एवं करणी को स्टार्ट किया हुआ है, दो पार्ट हो चुके हैं, बिल्कुल बेसिक से हमने बताया हुआ है। अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फिर हम आपको क्वेश्चन के साथ समझाते हैं। जैसे देखिए क्वेश्चन है इक्यासी की power तीन बटे चार का मान क्या होगा। वैसे तो यह क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, आप कर भी सकते हैं, अगर कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो कर भी नहीं सकते हैं, अगर आपको पता है तो कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं, बिल्कुल ध्यान से बने रहिएगा, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझिएगा। जो इससे पहले वाले दो पार्ट बताए गए हैं उसको ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए करते हैं सॉल्यूशन। तो देखिए जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो आप क्या करेंगे, देखिए क्या है क्वेश्चन, क्या है इक्यासी की घात तीन बटे चार है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, जो यहाँ पर ये जो घात में भिन्न दिया गया होगा, यानी यहाँ पर क्या दिया गया है तीन बटे चार दिया गया है, तो लास्ट वाला यानी नीचे वाला यानी जो हर है ये हमेशा कैंसिल किया जाएगा। इसको हमेशा आपको ख़त्म करना होगा। ये जो नीचे वाला है आपकी कोशिश यही रहेगी ये जो हर होगा इसको ख़त्म किया जाए। तो इसको ख़त्म कैसे करेंगे, देखिए इक्यासी को क्या लिख सकते हैं, अगर आप इक्यासी का गुणनखंड करेंगे तो तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे, हाँ यानी इक्यासी का गुणनखंड क्या आएगा, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस तीन इक्यासी, यानी इसका गुणनखंड क्या निकल कर आएगा, तीन की घात चार निकल कर आएगा। तो हम इक्यासी की जगह पर तीन की घात चार लिख सकते हैं। देखिए इक्यासी की जगह पर हम तीन की घात चार की power तीन बटे चार लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अगर आप बेसिक वीडियो को देखे होंगे तो हमने बताया हुआ है अगर ए की power एम की power एन है तो इसका मतलब होता है ए की power एम इंटू एन होता है, ठीक है। तो ए क्या है, ये देखिए ए तीन क्या है, ए है, ए की power ए चार क्या है, एम है, और तीन बटे चार क्या है, एन है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए की power m into n, A क्या है तीन है, power क्या हो जाएगा चार इंटू एन क्या है यहाँ पर, ए चार एम है और एन क्या है तीन बटे चार है। तो देखिए यहाँ से चार से चार क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचा हुआ है तीन की घात तीन, तो तीन की घात तीन क्या हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, क्या हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा। तो यही क्या आएगा राइट आंसर, यानी ये करेक्ट हो जाएगा। अगर इस टाइप से क्वेश्चन आता है तो आपको ये जो नीचे वाला ये जो हर है, ये जो तीन बटे चार में जो हर है, इस हर को आपको ख़त्म करना होता है। इसी तरीके से क्वेश्चन को दिया भी जाता है। ये जो यहाँ जो बीच में रहेगा इसका अगर आप गुणनखंड करके तोड़ेंगे और उसको एक ही power यम के रूप में बनाएंगे तो ये वाला कैंसिल हो जाएगा, नीचे वाला जो हर रहेगा वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ गया तीन की घात तीन, यानी सत्ताईस इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। वैसे तो सिंपल सा क्वेश्चन था, अगर जिसको नहीं पता है तो बहुत हार्ड भी क्वेश्चन है, तो यहाँ से सत्ताईस करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन करिए, सेम टू सेम पहले जैसे क्वेश्चन की तरह से है। देखिए यहाँ क्या दिया गया है, दो चालीस की घात तीन बटे पाँच। तो आपको ये जो नीचे वाला हर दिया गया है, यानी घात के ऊपर जो भिन्न दिया गया है, भिन्न का जो हर है, इस पाँच को आपको ख़त्म करना होगा। तो इसको कैसे ख़त्म करेंगे, चलिए देखिए, आप हल करिए जल्दी से, आप भी हल करिए, कर तो लेंगे, बहुत ही सिंपल सा है। तो इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए क्या दिया गया है, दो सौ तिरालीस। बेसिक से हम धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल भी चेंज करते चलेंगे। बेसिक क्लास है तो हम बेसिक बता देते हैं, बाद में हम हाई लेवल के क्वेश्चन लेकर आएंगे। देखिए दो सौ तिरालीस की घात क्या है, तीन बटे पाँच है। तो आपको दो सौ तिरालीस का गुणनखंड पता होना चाहिए। तो इसे आपको पता होना चाहिए कि दो सौ तिरालीस का गुणनखंड कर, करने पर कितना आएगा। तो आपको दो सौ तिरालीस का पता होना चाहिए। तो दो सौ तिरालीस का क्या होता है, तीन की घात पाँच होता है। ये सिंपल सी बात है, इसको आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, दो सौ तिरालीस की जगह पर हम तीन की घात पाँच लिख सकते हैं। तो तीन की घात पाँच की घात क्या हो जाएगा, तीन बटे पाँच हो जाएगा। फार्मूला क्या होता है, ए की power m की power n बराबर होता है ए की power m गुणे एन होता है। तो बस वही अप्लाई कर देंगे, ए की power m है और तीन बटे पाँच क्या है, एन है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तीन की घात पाँच गुणे तीन बटे पाँच हो गया। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ गुणे में है, यहाँ भाग में है पाँच, तो कैंसिल हो गया, क्या बचा, तीन की घात तीन बचा हुआ है। थोड़ा हम दूर लिख लिख दिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या बचा हुआ है, तीन की घात तीन, यानी तीन की घात तीन क्या हो जाएगा, सत्ताईस। पहले की तरह इसमें भी सत्ताईस करेक्ट आंसर आ गया, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल ईजिली आप समझ गए होंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, इसे इसे भी बिल्कुल ईजिली आप कर सकते हैं। देखिए क्या दिया गया है, एक हज़ार की घात नौ में भाग करना है दस की घात चौबीस। तो देखिए यहाँ क्या दिया गया है, दस की घात चौबीस के रूप में दिया गया है। तो क्या एक हज़ार को दस की घात दस की घात के रूप में बदला जा सकता है? तो बिल्कुल बदला जा सकता है। चलिए देखिए हम करते हैं सॉल्यूशन, आप भी करते रहिएगा। तो सॉल्यूशन करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा, एक हज़ार दिया गया है, एक हज़ार की घात नौ दिया गया है, भाग करना है इसमें दस की घात चौबीस से। देखिए क्या क्या एक हज़ार को दस के घात के रूप में बदला जा सकता है? बिल्कुल बदला जा सकता है। यहाँ क्या दिया गया है, दस के घात के रूप में दिया गया है, तो आप इसे भी दस की घात के रूप में लिख देंगे। तो देखिए एक हज़ार एक हज़ार को दस की घात के रूप में बदल बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, दस गुणे दस गुणे दस, यानी दस की घात तीन हो जाएगा। ठीक है, दस की घात तीन आ गया, तो हम इसकी जगह पर क्या लिख सकते हैं, दस की घात तीन की घात नौ हो गया, डिवाइड बाई दस की घात ट्वेंटी फोर। देखिए ए की power m की power n है, ए की power m की power n है, इसका मतलब ए की power m into N. तो बस अप्लाई कर देंगे तो दस की घात क्या हो जाएगा, तीन गुणे नौ होगा, तो तीन गुणे नौ हो गया, डिवाइड बाई दस की घात चौबीस हो गया। तो यहाँ से देखिए क्या आएगा, यहाँ से ये दस की घात क्या हो जाएगा, दस की घात सत्ताईस हो जाएगा डिवाइड बाई दस की घात चौबीस। देखिए डिवाइड बाई दस की घात चौबीस है, इसका मतलब क्या है, इसको तो हम डायरेक्ट कर सकते हैं। देखिए हम आपको समझा देते हैं। इसका मतलब दस की घात सत्ताईस डिवाइड का मतलब बटे दस की घात चौबीस। तो हमने एक फार्मूला बताया हुआ था, जैसे देखिए, जैसे हम यहाँ बता देते हैं, ए की power m हो बटे ए की power n हो, तो इसका मतलब होता है ए की power m minus N होता है। ठीक है, अगर आपको बेसिक नहीं पता है तो देख लीजिएगा वीडियो। देखिए अगर आधार समान हो और घातें कुछ भी हो तो क्या होगा, जो समान आधार है उसको लिख देंगे, घात आपस में घटा देंगे, ऊपर वाले घात में से नीचे वाली घात को घटा देंगे। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, दस की घात सत्ताईस माइनस चौबीस लिख सकते हैं। तो दस की घात यहाँ से देखिए यहाँ क्या आ जाएगा, इसको क्या लिख सकते हैं, दस की घात सत्ताईस में से चौबीस को घटाएंगे तीन आ जाएगा। तो हम देखिए अभी दस की घात तीन को कितना लिखे थे हमने, एक हज़ार, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, एक हज़ार, एक हज़ार इसका करेक्ट आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप समझ चुके होंगे। क्वेश्चन नंबर चौथा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा क्या है, पाँच की घात x plus तीन दिया गया है बराबर पच्चीस की घात तीन एक्स माइनस चार दिया गया है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको क्या याद होना चाहिए, ये वाला फार्मूला आपको पता होना चाहिए। ए की power m बराबर ए की power अगर n है तो m बराबर क्या होता है, n होता है। हमने पहले वाले पार्ट में बताया हुआ है, नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। तो ये वाला फार्मूला क्या है, ए, ए यहाँ पर क्या है, ए यहाँ पर आधार है और यम क्या है, घात है। इधर भी ए क्या है, आधार है, यन क्या है, घात है। अगर आधार समान है तो घातें आपस में बराबर हो जाएंगे, बस आपको इतना याद रखना है। तो यहाँ देखिए आधार पाँच है, यहाँ आधार क्या है, पच्चीस है, तो दोनों तरफ हम आधार को पाँच पाँच के रूप में परिवर्तित करेंगे। तो चलिए करते हैं सॉल्यूशन। देखिए पाँच की घात क्या है, एक्स प्लस तीन है, और देखिए बराबर ये पच्चीस है ना, पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, देखिए पच्चीस को पाँच का होल स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं। तो देखिए पाँच का होल स्क्वायर की घात क्या हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस फोर हो जाएगा। तो आपको फार्मूला तो पता ही होगा, ए की power m, ए की power m की power n क्या होता है, ए की power m into N होता है। तो बस वही अप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, पाँच की power x plus तीन बराबर यहाँ से पाँच की power क्या हो जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डायरेक्ट हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो दो तिहाई छः एक्स माइनस दो चौक आठ हो जाएगा। देखिए अब दोस्तों क्या, अब आपको क्या समझ में आ रहा है, देखिए देखिए आधार क्या है, समान है। जब भी आधार समान हो और उनके बीच बराबर का चिन्ह लगा हुआ हो तो घात भी आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। तो यहाँ देखिए आधार क्या है, पाँच इधर भी आधार है, पाँच इधर भी आधार है, तो घात आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी, यानी x plus तीन बराबर छः एक्स माइनस आठ हो जाएगा। This imply x x को एक तरफ ले आएंगे, संख्या संख्या के को एक तरफ ले आएंगे, तो इसको इस तरफ ले आएंगे तो आठ और तीन क्या हो जाएगा, ग्यारह बराबर, इसको हम इस तरफ ले जाएंगे तो छः एक्स में से एक्स को घटाएंगे तो पाँच एक्स आ जाएगा। तो this imply x का मान पूछा गया है ना, हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ग्यारह एक गुणे में इधर आएगा भाग में, तो एक्स बराबर ग्यारह बटे पाँच इसका क्या आएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है, इससे भी लंबे क्वेश्चन को आप बिल्कुल ईजिली कर सकते हैं। तो हमने इसीलिए पहले पार्ट में बिल्कुल कॉन्सेप्ट बताया हुआ है। अगर आप वीडियो देख रहे होंगे तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से x का मान क्या आ जाएगा, ग्यारह बटे पाँच आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर क्या है, बी करेक्ट है। बिल्कुल इजीली आप स्टेप बाय स्टेप समझ गए होंगे। अब अगला क्वेश्चन जो इस टाइप का है उसे आप तुरंत लगाएंगे हमारे साथ साथ। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। देखिए चौंसठ की घात दो एक्स माइनस पाँच बराबर चार गुणे आठ की घात दो माइनस चार हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। बिल्कुल ईजिली करेंगे। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस टाइप के अगर क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, दोनों तरफ के आधार को सबसे पहले बराबर करेंगे। आधार को सबसे पहले बराबर करेंगे। जैसे आधार क्या होता है, ए की power m दिया गया है, ए की power n, तो ये जो होगा इसको सबसे पहले आप आधार को बराबर कर देंगे तो घात आपस में अपने आप बराबर हो जाएगी। जब घात आपस में बराबर हो जाएगी तो हम यहाँ से यक्स का मान निकाल सकते हैं। तो देखिए चौंसठ को क्या लिख सकते हैं, देखिए चौंसठ चौंसठ को क्या लिख सकते हैं, चौंसठ को हम लिख सकते हैं, चौंसठ को हम चार की घात तीन के रूप में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ से तीन की घात चार के रूप में लिख सकते हैं, चाहे तो आप दो के power के रूप में भी लिख सकते हैं और यहाँ भी दो के power के रूप में बदलकर लिख सकते हैं। तो चलिए हम दो के power के रूप में लिखते हैं। तो चौंसठ को क्या लिख सकते हैं, चौंसठ को लिख सकते हैं दो की घात छः लिख सकते हैं। ये सब प्रैक्टिस से ही आता है, क्योंकि इतना छोटा छोटा चीज़ आपको नहीं सिखाया जा सकता। ये सब प्रैक्टिस से ही आता है कि दो की power ये छः चौंसठ का गुणनखंड आप इतना टाइम तो होता नहीं है, केवल हम आपको समझाने के लिए बता रहे हैं। तो दो की घात हम छः लिख सकते हैं, तो दो की घात क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, दो की घात छः। ये इतना भी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, दो की घात छः हम डायरेक्ट छः से गुणा करके भी लिख सकते हैं, लेकिन हम आपको थोड़ा सा समझाने के लिए जब अगला वाला पार्ट आएगा तो नहीं हम इतना डिटेल में जाएंगे। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, दो एक्स माइनस पाँच हो जाएगा, बीच में बराबर, इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए इसको दो की घात दो के रूप में लिख सकते हैं और इसको क्या लिख सकते हैं, आठ को दो की घात तीन की घात क्या लिख सकते हैं, यक्स माइनस चार, बिल्कुल लिख सकते हैं, इतना तो आपको पता ही होगा। तो ए की power m, देखिए क्या होता है, ए की power m की power n क्या होता है, ए की power m गुणे एन होता है। तो यही अप्लाई कर देंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दो की power ये छः हो गया और टू एक्स माइनस पाँच हो गया। इतना कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है, बस एक बार आप समझ जाते हैं तो इतना कुछ नहीं, डायरेक्ट आप आंसर निकालेंगे। बस एक बार आपको समझाने के लिए बता रहे हैं। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए इसको हम लिख सकते हैं दो की घात दो, ये देखिए दो की घात तीन, ये भी ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी दो की घात तीन हो गया, यक्स माइनस चार हो गया। ठीक है, यहाँ हमने एक फार्मूला बताया हुआ था, देखिए फार्मूला क्या था, फार्मूला इस चैप्टर में सब, सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे ए की घात m दिया गया है, मल्टीप्लाई दिया गया है ए की घात n, तो इसका मतलब होता है ए की power m plus n होता है। आधार समान होने पर उनके बीच अगर गुणा का चिन्ह लगा हुआ है तो घात आपस में जुड़ जाएंगी, यानी ए की power m plus n हो जाएगा। बस वही सिंपल सा अप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो की घात ए छः दूनी बारह एक्स माइनस छः पंचे तीस हो गया बराबर। देखिए आधार क्या है, समान है, तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, यानी क्या हो जाएगा दो की घात, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे ना, सबसे पहले हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो जोड़कर हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी तीन एक्स माइनस तीन चौक बारह हो गया। ठीक यहाँ तक। अब देखिए हमारा क्या हो गया, आधार दोनों तरफ हमारा समान हो गया। सबसे पहले अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आधार को समान बनाएंगे, चाहे किसी भी तरीके से आपको आधार को समान बनाना है। तो घात आपस में क्या हो जाएंगी, बराबर, आधार समान है तो घात आपस में बराबर हो जाएंगी, यानी क्या हो जाएगा बारह एक्स माइनस तीस बराबर किसके हो जाएगा, यहाँ से देखिए ये क्या आ जाएगा, यहाँ से तीन एक्स माइनस बारह और प्लस का दो यानी माइनस का दस हो जाएगा। देखिए थ्री एक्स माइनस दस, ये बिल्कुल ये तो रैखिक समीकरण है, इतना तो आपको पता ही होना चाहिए, कक्षा सिक्स से ही ये सब दिया गया है। तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे, x को x की तरफ ले आएंगे तो बारह एक्स में से तीन एक्स को घटाएंगे तो नौ एक्स बराबर हो जाएगा, इसको इस तरफ ले जाएंगे तो माइनस दस, ये माइनस इधर आएगा प्लस का तीस हो गया, यानी नौ एक्स बराबर क्या हो गया, यहाँ से बीस हो जाएगा, यहाँ से this imply x is equal to गुणे में इधर आएगा भाग में, यानी बीस बटे नौ करेक्ट आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपको मिलते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो आधार दिया गया होगा दोनों तरफ का, सबसे पहले आधार को आप किसी भी तरीके से सिंप्लीफाई करते हुए उसको बराबर करेंगे, फिर उसके बाद आपस में घातों को आपस में इक्वल कर देंगे अगर यक्स का मान पूछा गया तो इस तरीके से इजीली कर सकते हैं। तो डी क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, यानी बीस बटे नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देंगे। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दे दीजिएगा।
जिससे कि आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा। करिएगा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, एक बार थोड़ा सा अगर माइंड लगाएंगे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। हमने बिल्कुल बेसिक से स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है, बताया आपको, तो उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। समझ में आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, भारत माता की जय।